Hello and welcome to the YouTube channel of Competition Community. मैं हूं निखत परवीन खान और पॉलिटी वीकली current affairs में आज हम 11 से 17 मार्च के बीच में नेशनल और इंटरनेशनली जो भी इस फील्ड के current affairs हुए हैं उन्हें डिस्कस करने वाले हैं। आज के इस सेशन में हम मैक्सिमम न्यूज़ पॉलिटी की ही कवर करेंगे और एक दो न्यूज़ जो है वो हिस्ट्री की भी कवर होने वाली है। ठीक, आप जब भी कोई न्यूज़ पढ़ते हैं पॉलिटी से रिलेटेड तो मैं बार बार कहती हूँ उस पर यह ध्यान दें कि अगर आप पॉलिटी से रिलेटेड न्यूज़ पढ़ रहे हैं तो जो भी राजनेताओं की बयानबाजियां हैं, जो भी स्कैम्स हैं, जो भी आरोप प्रत्यारोप चलते हैं, कोई सलाहें हैं, कोई बातचीत है जो अनऑफिशियल अनौपचारिक है, इन चीज़ों पर आपको ध्यान एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देना है। ठीक है, मतलब अगर आप कोई चुनाव के नतीजे भी देख रहे हैं तो कुछ भी पॉलिटिकली आपको उससे चीज़ें लीड्स नहीं लेनी है एग्जाम के लिए। आपको सिर्फ स्टिक करना है, अगर आप पॉलिटिकल current affairs देख रहे हैं तो उसमें स्टिक करना है कि आपका जो बेसिक पॉलिटी का सिलेबस है उससे उनमें से क्या-क्या चीज़ें लिंक होती है, आपको वैसे ध्यान देना है। एक तो news in itself is important और उसके बाद उसका जो लिंक पॉलिटी के बेसिक स्टडी से है उसे आपको ध्यान देना है। और इवन न्यूज़ में भी किसने क्या स्टेटमेंट जारी किए, कौन सा कौन सा घोटाला हुआ, कौन से विवाद हुए, इन चीज़ों पर आपको ध्यान नहीं देना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हाईलाइट्स हम देख लेते हैं, इन्हें वो सारे इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो आज हम कवर करने वाले। तो भाई सबसे पहले तो पांचों राज्यों के विधानसभा चुनाव के नतीजे आ चुके हैं और उसी पर हम नजर डालेंगे कि कौन जीता। ये चीज़ें नई नहीं होंगी, पर आपको क्या पढ़ना है उसमें से वो मैं आपको बताऊंगी। ठीक, राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल 2022 का जो थर्ड एडिशन है उसका इनॉग्रेशन दिल्ली में किया गया, ये सेकंड न्यूज़ है। तीसरा है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट को विदेशियों के अधिकारों पर कानून बनाने की एक मांग रखी है। अब वो क्या मांग है हम न्यूज़ में देखेंगे। नेक्स्ट है, यून सुक योल दक्षिण कोरिया के नए राष्ट्रपति चुने गए। तो दो नए अपॉइंटमेंट्स, दो नए इलेक्शंस हुए हैं राष्ट्र प्रमुखों के अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर इस वीक। हम उन दोनों को देखेंगे, एक साउथ कोरिया और दूसरे हंगरी। तो हंगरी ने, हंगरी में भी पहली बार एक महिला राष्ट्रपति चुनी गई हैं जिनका नाम है कैटलिन नोवाक। संयुक्त राष्ट्र द्वारा 10 मार्च को मनाया गया महिला न्यायाधीशों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस। तो इंटरनेशनल वुमेन जज डे टेंथ मार्च को सेलिब्रेट किया according to the declaration of United Nation. इस न्यूज़ को भी कवर करेंगे। कतर बना अमेरिका का गैर नाटो प्रमुख सहयोगी, मेजर नॉन नाटो अलाई। तो नाटो चर्चा में है ही, उससे रिलेटेड जो भी न्यूज़ आपको आपके मेंस पेपर सेवन के लिए या फिर इकोनॉमी या पॉलिटी के प्रीलिम्स के लिए चाहिए होती है, उन चीज़ों को हम यहाँ पे कवर करने की कोशिश करेंगे। एज सच इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन अलग से टॉपिक है तो नहीं, बट हाँ जिस तरह से Pattern प्रीलिम्स में अभी चेंज किया है वो किसी ना किसी तरीके से उसे लिंक कर कर आपको पूछ सकता है, और इवन मेंस में भी पेपर सेवन में ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। तो कोई भी लीड्स अगर नाटो से रिलेटेड आती है तो आपको उसको पढ़ना होगा, जैसे कि एक नॉन नाटो अलायंस से रिलेटेड न्यूज़ है उसको हम कवर करेंगे। उसके बाद जैसे कि मैंने कहा कि पॉलिटी के अलावा एक दो न्यूज़ हिस्ट्री से भी रिलेटेड है। अगर इतिहास में घटी कुछ घटना का वर्तमान में किसी वजह से चर्चा उस पर हुई है, डिस्कशन हुआ है, तो वो भी आएगी। जैसे कि पाल ददवाव नरसंहार के सौ साल पूरे, तो पाल ददवाव मैसेकर एक हुआ था आज से सौ साल पहले, उससे रिलेटेड एक न्यूज़ है कि हंड्रेड ईयर्स हो चुके हैं, तो वो मैसेकर क्या था उस पर भी नजर डालेंगे। और एक लास्ट न्यूज़ जो आज आप कवर करने वाले हैं वो है बोध गया में बनाई जा रही है शयन मुद्रा में भारत में भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति। तो बुद्धिज्म से रिलेटेड एक ये न्यूज़ है कि भगवान बुद्ध की एक मूर्ति बनाई जा रही है जो इस पर्टिकुलर पोस्चर में सबसे बड़ी मूर्ति होगी। ठीक, तो चलिए एक एक करके इन न्यूज़ को कवर करते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हम पांच राज्यों में हुए विधानसभा चुनाव पर। तो भाई it is nothing new which I am gonna tell you in this news. आप सभी जानते हैं कि पांचों जो विधानसभा चुनाव उसके नतीजे क्या रहे। पांच राज्य उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर में विधानसभा चुनाव कराए गए थे, जिसके परिणामों में ऐसा कुछ हुआ कि जो चार राज्य हैं उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा और मणिपुर, यहाँ भाजपा को बहुमत मिला है और पंजाब में पहली बार एक नई पार्टी आम आदमी पार्टी को बहुमत मिला है जिसकी सरकार बनने जा रही है। और भगवंत मान ने आपने देखा कि उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ भी ले ली। ठीक, तो कुल मिलाकर के आप ये इससे रिलेटेड हजारों न्यूज़ प्रिंट मीडिया के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए पढ़ रहे होंगे। यहाँ आपको आपके current affairs से रिलेटेड क्या पढ़ना है मैं वो बताऊंगी। आपको ऐसा लगेगा मैम ने आपने बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई। अभी आप इतना ध्यान रखिए कि आपके लिए क्या ज़रूरी है। आपको पहले तो ये ध्यान में रखना है करंट के लिए कि कहाँ कहाँ चुनाव हुए। अभी एकदम से लोगों के दिमाग में रहता है जब एग्जाम तक आते हैं तो यूपी रह जाएगा याद, पंजाब रह जाएगा याद, क्योंकि यहाँ पे इतिहास क्रिएट हुआ। यूपी में पहली बार जो है एक मुख्यमंत्री ने अपना टर्म रिपीट किया और दूसरा पंजाब में एक नई पार्टी की सरकार बनी, तो ये रह जाएगा याद। पर अक्सर लोग मणिपुर, गोवा, उत्तराखंड इसे भूल जाएंगे। तो पहले तो दिमाग में ये लॉन्ग टर्म के लिए, साल भर के लिए रखिए कि कहाँ कहाँ ये चुनाव हुए। ठीक, दूसरी चीज़ जो आपको इसमें ध्यान में रखनी है वो है यहाँ की विधानसभा सीटें। आपने देखा होगा प्रीलिम्स में कई बार लोकसभा, विधानसभा, राज्यसभा की सीटें आती हैं। तो विधानसभा सीटें ऐसा नहीं कि भारत में जितनी तीस विधानसभाएं, इकतीस विधानसभाएं, वहां की आप सीटें याद करें, पर जो भी विधानसभाएं चर्चा में रहें, जहां चुनाव हुआ, कोई विवाद हुआ, उनकी आप सीटें जरूर याद रखें। तो छत्तीसगढ़ की विधानसभा सीट याद रखने के अलावा ऐसे कोई भी राज्य जहाँ की विधानसभा चर्चा में रही, आपको याद रखनी है उनकी सीटें। जैसे आपको याद रखना है कि यूपी में 403 वहां की विधानसभा सीटें हैं, ठीक, 403 है। पंजाब में 117 है, उत्तराखंड में 70 है, गोवा में 40 है और मणिपुर में 60 है। ठीक है, तो ये विधानसभा सीटें हैं जहां पर इलेक्शंस हुए। फाइन, जिसमें से पार्टी कॉम्पोजिशन सिर्फ आपके नॉलेज के लिए है, कभी एग्जाम में नहीं पूछता। बस जो चीजें आपको ध्यान में रखनी वो ये कि कौन से राज्य, कौन से विधानसभा, कितनी सीटें हैं। ठीक है, चाहे आपको मैच द फॉलोइंग में ये दे सकता है। अगली बात है आपको ध्यान में रखनी कि यहाँ पे लोकसभा सीटें कितनी हैं। ठीक, तो लोकसभा सीटों में देखो जो उत्तर प्रदेश है वहां पर 80 लोकसभा सीटें हैं, पंजाब में 13 लोकसभा सीटें हैं, उत्तराखंड अगर आप देखेंगे तो 5 लोकसभा सीटें हैं, गोवा में 2 है और मणिपुर में 2 है। ठीक, तो आपने पहले एग्जाम्स में देखा होगा कि लोकसभा सीटें भी मैच करने के लिए आता है, तो या तो वो एकदम टॉप 3-4 जो बड़े-बड़े राज्य हैं जहाँ पे हाईएस्ट लोकसभा सीट्स है उसको पूछ देगा, या चर्चा में चर्चा में जो राज्य रहे उनकी लोकसभा सीटों को पूछ देगा। इसलिए विधानसभा सीटों के साथ-साथ आप यहाँ की लोकसभा सीटें भी कितनी कितनी हैं ये याद रखें। तो इलेक्शन कमीशन ने ये जो 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव आयोजित करवाया, इसमें करीब उन्होंने एक अंदाजा, एक सर्वे करवाया था कि 18 करोड़ लोग पार्टिसिपेट करने वाले हैं, 18 करोड़ इलेक्टर्स होने वाले हैं, जिसमें से 8 करोड़ जो हैं वो फीमेल्स होने वाली हैं। अंतिम आंकड़े सारे इलेक्शन के फाइनल आंकड़े अभी आने के हैं, ये तो एक पहले का आंकड़ा था। ठीक, और ये भी उन्होंने गाइडलाइन जारी की थी सेंट्रल इलेक्शन कमीशन ने कि जो लोग 80 वर्ष के ऊपर हैं या फिर जो डिसेबल हैं या कोरोना से, कोविड नाइन्टीन से ग्रसित हैं, वो पोस्टल बैलेट के जरिए भी वोट डाल सकते हैं और ऐसा ही हुआ। साथ ही ये भी ताकीद दी गई थी इस बार विधानसभा चुनाव में कि कम से कम एक जो पोलिंग बूथ है वो पूरी तरह से महिलाओं द्वारा संचालित होना चाहिए और इसको ध्यान में रखते हुए एक से ज्यादा पोलिंग बूथ हर जगह पर महिलाओं द्वारा संचालित किए गए। ठीक, तो ये कुछ हाइलाइट्स थी जो आपको इससे रिलेटेड, आपके एग्जाम से रिलेटेड ध्यान में रखनी। बाकी इसकी पॉलिटी से रिलेटेड यानी कि नॉर्मल डिस्कशन से रिलेटेड चीजें तो आप रोज न्यूज में पढ़ ही रहे होंगे। तो विधानसभा चुनाव कहाँ हुए, वहाँ कितने सीटें थी, ठीक है, किसकी सरकार बनी, इतिहास में पहली बार एक नई पार्टी आई, वो ध्यान में रखें। दूसरी चीज, वहाँ लोकसभा सीटें कितनी थी और इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइंस क्या थी। बस इतना ही आपके लिए इस न्यूज से रिलेटेड। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अगली न्यूज में।
सेकेंड न्यूज है आपका राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2022। यहाँ थोड़ा सा फ्लैश हो रहा होगा, यहाँ पे थोड़ी सी लाइटिंग की प्रॉब्लम है, ये जो लाइट फ्लैश हो रही है एक आधी वर्ड पर हो रही होगी, मैं उसे रीड करके बता देती हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया। इंग्लिश में उसका एब्रीविएशन लिखा है NYPF। NYPF का मतलब होता है नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल, ठीक है। तो न्यूज ये है कि दिल्ली का जो सेंट्रल हॉल है उसमें इस फेस्टिवल के थर्ड एडिशन को ऑर्गेनाइज किया गया। ये ऑर्गेनाइजेशन जो इंडिया का youth affairs and sports ministry है, ठीक है, youth affairs and sports ministry और साथ ही लोकसभा सेक्रेटरिएट, लोकसभा सेक्रेटरिएट, इन्होंने मिलकर किया। क्या कह रही हूं मैं, दिल्ली के सेंट्रल हॉल में इस पर्टिकुलर फेस्टिवल का थर्ड एडिशन ऑर्गेनाइज हुआ, जिसे किसने ऑर्गेनाइज किया, लोकसभा का जो सचिवालय है, लोकसभा सेक्रेटरिएट और ministry of youth affairs and sports, यानी कि आप कह सकते हैं खेलकूद का जो मंत्रालय है, उसने मिलकर के आयोजित किया, ठीक। और इसका जो सेकेंड पॉइंट है आप ये देखें, खेल और युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर ने सत्र को संबोधित किया। तो, तो जिस मिनिस्ट्री ने आयोजित किया उसी के मंत्री अनुराग ठाकुर ने इसमें इस आयोजन को एड्रेस किया। इस वर्ष इसका जो मुख्य थीम थी वो थी be the voice of new India and find solutions and contribute to policy. ये कार्यक्रम युवाओं की आवाज सुनने के लिए आयोजित किया जाता है जो आने वाले वर्षों में विभिन्न करियर में शामिल होंगे। तो भाई ये बात है तो न्यूज से रिलेटेड है कि दिल्ली में आयोजित हुआ, थर्ड संस्करण था, ठीक। किसने संबोधित किया, अनुराग ठाकुर ने किया, और इस बार की थीम थी be the voice of the new India and find solutions to contribute to the policy. इसके थोड़े से बैकग्राउंड को देख लेते हैं। नेशनल यूथ पार्लियामेंट फेस्टिवल अगर आप देखें तो ये सबसे पहली बार इसका जो पहला संस्करण था सन 2019 में आयोजित किया गया था, 2019 में। ये जो फेस्टिवल है खासतौर पर युवाओं के लिए जिनकी एज 18 से 25 साल के बीच में होती है, 18 से 25 साल के बीच के युवाओं में जो democratic processes and parliamentary processes होते हैं, यानी संसदीय प्रक्रियाएं और लोकतंत्रात्मक प्रक्रियाएं हैं, उनकी समझ विकसित करने के उद्देश्य से ये स्टार्ट किया गया।
क्या कह रही हूँ मैं? 18 से 25 साल के जो भारतीय युवा हैं उनमें ये जो लोकतंत्रात्मक प्रक्रियाएं हैं कि कैसे लोकतंत्र चलता है, संसदीय प्रक्रियाएं हैं कि कैसे संसद में काम होते हैं, उसकी समझ, उसकी अंडरस्टैंडिंग विकसित करने के लिए ये फेस्टिवल सन 2019 से आयोजित किया जा रहा है। इसका एक्चुअली में जो आइडिया है, सन 2017 में प्रधानमंत्री की मन की बात में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ये आइडिया दिया था, उसके बाद से ये आयोजित हो रहा है सन 2019 से, ये थर्ड एडिशन था। ठीक है, अब खासतौर पे ये जो एज ब्रैकेट आप देख रहे हैं 18 से 25 साल, इसमें ध्यान रखें ये ब्रैकेट इसलिए रखा गया क्योंकि ये वो युवा होते हैं जो वोट तो डाल सकते हैं पर विधानसभा या लोकसभा के या राज्यसभा या विधान परिषद के चुनाव में हिस्सा नहीं ले सकते, क्योंकि आप जानते हैं कि विधानसभा लोकसभा के चुनाव में हिस्सा लेने का मिनिमम एज है 25 साल, है ना, और लोक और राज्यसभा और विधान परिषद में 30 साल। तो 18 से 25 साल के लोग वोट तो डालते हैं but they can not contest the election. इस वजह से एक तरह का एक ट्रेनिंग हो रही है उनकी, एक तरह से उनके अंदर समझ विकसित की जा रही है कि आगे आने वाले सालों में अगर वो संसद का हिस्सा बनेंगे, अगर वो चाहें पॉलिटी में अपना करियर बनाने के लिए, तो वो इन चीज़ों से अवेयर हो जाए कि कैसे लोकतंत्र चलता है, कैसे संसद चलती है। साथ ही साथ उनकी बातें सुनी जाती है। जैसे आप इसकी थीम देख रहे हैं ना, be the voice of new India and find solutions and contribute to the policy. मतलब ये आयोजित किया जाता है तो इसमें जो इस एज ग्रुप के युवा हैं उनकी राजनीति से रिलेटेड जो भी सोच है उन्हें सुना जाता है, उन्हें अपनी बात कहने का मौका दिया जाता है। जो भी समस्याएं समस्याओं से देश जूझ रहा है उसके ऊपर वो अपनी राय रखते हैं। और ये भी बात है कि इस फेस्टिवल में जो विनर्स होते हैं उनको फिर लोकसभा स्पीकर के सामने वैलिडेक्टरी फंक्शन में बोलने का मौका मिलता है। तो जो कुछ भी वो बोलना चाहते हैं अब वो लोकसभा में लोकसभा स्पीकर के सामने बोल सकते हैं। तो एक तरह का ये इनकरेजमेंट है जिसमें लोग भारत की समस्याओं से ज़्यादा ज़्यादा जूझें और युवाओं का जो एक एनर्जी है वो इंडिया में सोशल प्रॉब्लम्स, पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स को फाइंड आउट करने में लगे, चैनलाइजेशन हो। तो राजनीति, लोकतंत्र की समझ विकसित करना इसका मेन उद्देश्य है और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ऐसा है कि करीब करीब 87 इसमें विनर्स जो स्टेट लेवल के, स्टेट पार्लियामेंट के विनर्स थे वो इसमें इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। मतलब क्योंकि ये नेशनल फेस्टिवल है तो स्टेट का पार्लियामेंट का भी फेस्टिवल होता है, उसमें करीब करीब सत्तासी विनर्स थे जिन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया। ठीक है, और ध्यान रखना इसमें जो भी टॉप थ्री विनर्स होंगे they will be able to deliver their speech in front of the Lok Sabha speaker in the valedictory function. ठीक है, 18 से 25 साल, ये ध्यान में रखें। ठीक, उसके अलावा इस योजना के तहत ऐसा है कि एक किशोर सभा भी रखी गई है।
किशोर सभा, जिसमें इलेवन ट्वेल्थ के जो, मतलब कि जो अब अठारह साल भी नहीं पहुँचे, इलेवन ट्वेल्थ के जो स्टूडेंट्स हैं वो भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं, इलेवन ट्वेल्थ, ठीक है। तो ध्यान रखना, किशोर सभा इलेवन ट्वेल्थ वालों के लिए। एक और है तरुण सभा, जो ग्रेजुएट एंड पोस्ट ग्रेजुएशन जो कर रहे हैं उनके लिए है, ठीक है। और सिंपली 18 से 25 साल के सभी युवाओं के लिए ये युवा सभा। क्या कह रहे हो मैं? किशोर सभा ग्यारहवीं बारहवीं के बच्चों में ये समझ विकसित करने के लिए रखी गई, तरुण सभा ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट बच्चों में समझ विकसित करने के लिए, और ये जो युवा सभा है ये पूरी तरह से इस एज ब्रैकेट को कवर करती है अट्ठारह से पच्चीस साल, ठीक है। तो ध्यान रखें, इसका मकसद है लोकतंत्र और संसदीय प्रक्रियाओं की समझ विकसित करना, और इसमें जो जीतते हैं उन्हें लोकसभा में अपनी बातें रखने का मौका मिलता है, ठीक है। समझ में आई न्यूज़, इसका बैकग्राउंड, इसके पृष्ठभूमि, तो ध्यान में रखना है। थर्ड एडिशन है, दिल्ली में आयोजित हुआ, सेंट्रल हॉल में अनुराग ठाकुर ने एड्रेस किया। फाइन, चलिए मूव ऑन करते हैं अगली न्यूज़ पर। नेक्स्ट न्यूज़ है, केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय में विदेशियों के अधिकार पर कानून बनाने की मांग की है। और आप देख पा रहे होंगे इसमें बहुत सारी चीजें हैं, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लें, ज्यादा बेहतर होगा। और ये बैकग्राउंड कैसे है पॉलिटी से रिलेटेड, वो मैं अब आपको समझाती हूँ, ठीक है। पहले जो लिखा है उसे पढ़ लेते हैं। केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय से अपील की है कि वो वीजा शर्तों के उल्लंघन के बाद विदेशियों को राहत देने के लिए स्थानीय न्यायालयों से संपर्क करने के अधिकार के विषय पर देश के लिए दीर्घकालिक निहितार्थ के साथ एक कानून बनाने में मदद करे। मतलब अपील की है सेंट्रल गवर्नमेंट ने, किससे की है? सुप्रीम कोर्ट से, ठीक। उसके बाद तो इसमें मेनली ये बोल रहे हैं कि क्या होता है, आप ये जानते हैं कि फंडामेंटल राइट्स में आपने पढ़ा कि कुछ जो राइट्स हैं वो ऐसे हैं जो फॉरेनर्स को नहीं दिए गए, बाकी के जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो सभी को मिले हैं, चाहे वो इंडिया के सिटीजन्स हों, चाहे वो फॉरेनर्स हो जहाँ पे आए हैं, चाहे वो वीज़ा पर पढ़ने के लिए आए हों, जॉब के लिए आए हों या घूमने के लिए आए हों, सभी को मिले हैं, ठीक है। अगर मैं दोहरा दूं, अगर आपको याद ना हो तो मैंने बताया था पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस और तीस, ये एक ऐसे सेट ऑफ राइट्स हैं जो फॉरेनर्स को नहीं मिलते, फॉरेनर्स को नहीं मिलते, ये सिर्फ सिटीजन्स के लिए। इनके अलावा चौदह से बत्तीस के बीच में बाकी के जितने मौलिक अधिकार हैं ये फॉरेनर्स को मिलते हैं, पर ये वाले फॉरेनर्स को नहीं मिलते, ठीक। ये बात सबको याद है। तो अभी इसी सेट में से एक आर्टिकल पर आप गौर करें, आर्टिकल उन्नीस, आर्टिकल उन्नीस, आर्टिकल उन्नीस में छह प्रकार की स्वतंत्रताएं दी गई है ना, कि वाक एवं अभिव्यक्ति की, कहीं पर भी भ्रमण करने की, कहीं पर भी मकान लेके बसने की, मूवमेंट की, असेंबली की, स्पीच एंड एक्सप्रेशन की, प्रोफेशन चूज करने की, है कि नहीं? ये छह प्रोटेक्शंस दी गई आर्टिकल उन्नीस फंडामेंटल राइट में। ये वाले छह फ्रीडम्स विदेशियों को नहीं मिलते।
ठीक, सही बात है। लेकिन क्योंकि बाकी सारे जो फंडामेंटल राइट्स हैं वो विदेशियों को मिलते हैं, तो इसमें आर्टिकल 21 भी विदेशियों को मिलता है, क्योंकि इस सेट में आर्टिकल 21 नहीं, मतलब आर्टिकल 21 विदेशियों को मिलता है। आर्टिकल 21 मतलब no one will deprive you of your right to life and personal liberty except procedure established by law. मतलब आपसे आपके कोई जीवन जीने की स्वतंत्रता नहीं छीन सकता, ठीक। तो जीवन जीने की स्वतंत्रता और व्यक्तिगत स्वतंत्रता इसमें आती, तो ये व्यक्तिगत स्वतंत्रता वाला राइट उनको है, पर आर्टिकल 19 के तहत जो छह फ्रीडम्स है वो उनको नहीं है। तो यहाँ पर ना ये दोनों चीजें कोलाइड हो रही थी। आर्टिकल 19 में जो चीजें हैं वो फॉरेनर्स को अलाउड नहीं है, यानी उसका अधिकार नहीं है, और व्यक्तिगत स्वतंत्रता आर्टिकल 21 के तहत उन्हें दिया हुआ है, ठीक है। और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अंतर्गत right to move to court भी आता है, राइट टू फास्ट हियरिंग भी आता है, वो दिया गया है। तो यहाँ पर कई बार ऐसा हुआ कि ये दोनों आर्टिकल फॉरेनर्स के इशू में कोलाइड हुए। तो जो भारत के सॉलिसिटर जनरल हैं तुषार मेहता, उन्होंने एक अपील सरकार की तरफ से सर्वोच्च न्यायालय को की है कि 19 और 21 से रिलेटेड जो विवाद है फॉरेनर से रिलेटेड, उसका एक दीर्घकालीन यानी लॉन्ग लास्टिंग इम्प्लीकेशन वाला एक लॉ बताइए। आप जानते हैं ना कि कई बार ऐसा हुआ है कि अगर कोई चीज़ विवादास्पद होती है, संविधान की कोई ऐसे पहलू होता है जो क्लियर नहीं होता, स्पष्ट नहीं होता, तो उसका निराकरण सर्वोच्च न्यायालय करती है। कई बार स्पष्टीकरण सर्वोच्च न्यायालय करती है। तो यहाँ पर स्पष्टीकरण करने की या कोई एक बीच का रास्ता निकालने की बात कह रही है सरकार कि सर्वोच्च न्यायालय स्पष्ट करे कि फॉरेनर्स को 19 नहीं मिलता, 21 मिलता है, तो फिर उनका जब वीज़ाओं का वो उल्लंघन करते हैं तो फिर क्या वो लोकल कोर्ट्स जा सकते हैं? तो देखो, ऐसा हुआ है कि पिछले कुछ सालों में ये बात सामने आई कि कंट्री जब वीज़ा इशू करती है तो वीज़ा इशू करना इज़ अ सॉवरेन डिसीजन, ठीक है। और अगर मान लीजिए वो वीज़ा इशू करती है और कोई व्यक्ति उस वीज़ा की कंडीशंस का उल्लंघन करता है तो उसकी कोई रेमेडी नहीं। हम विदेश जाते हैं, उस देश में हम लोग मान लीजिए हम यूएसए चले गए, वहाँ पे हमारे हमको जो वीज़ा इशू हुआ है उस वीज़ा की कुछ कंडीशन होती है, अगर हम उसका उल्लंघन करेंगे तो उसकी कोई रेमेडी नहीं है। वैसे ही हमारे यहाँ भी यही बात हो रही है, ठीक है। 19 के तहत उनको राइट नहीं दिया गया, 21 के तहत उनको कुछ राइट्स दिए गए, तो यहाँ पे एक विवाद हो रहा है, उसकी कोई रेमेडी नहीं मिल रही है। मतलब ऐसा है कि अगर वो वीज़ा कंडीशन का उल्लंघन करते हैं तो उसमें हो सकता है वो कुछ बोल रहे हों, कहीं पर भी घूम रहे हों, कुछ भी ऐसा कर रहे हों जिसका अधिकार उन्हें नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आर्टिकल 19 नहीं मिला तो आप ये नहीं बोल सकते कि आर्टिकल 19 हमें अलाउ करता है, तो ये सीधा सीधा वीज़ा कंडीशन का उल्लंघन होगा। लेकिन अगर वीज़ा कंडीशन के उल्लंघन पर आप उनके ऊपर आरोप लगाते हैं तो आर्टिकल 21 उन्हें मिला हुआ है जिसमें वो कोर्ट जा सकते हैं, समझ रहे हैं। वीजा कंडीशन के उल्लंघन पर अगर आप उनको पकड़ते हैं, आप उनके ऊपर कोई चार्जेस लगाते हैं, तो वो आर्टिकल 21 के तहत कोर्ट जा सकते हैं क्योंकि उनको पर्सनल लिबर्टी मिली हुई है। तो यहाँ पे एक बीच का रास्ता, मतलब सॉलिसिटर जनरल ने कहा कि ये बड़ा ही कंफ्यूजिंग सी चीज़ हो जाती है कि एक आर्टिकल उन्हें कोई चीज़ करने का अधिकार नहीं दे रहा है तो दूसरा आर्टिकल कह रहा है कि तुम्हें अधिकार है, अगर तुम्हें ऐसा कुछ इनजस्टिस लग रहा है तो तुम कोर्ट चले जाओ। तो इस वजह से वीज़ा कंडीशन का उल्लंघन जितने भी विदेशी भारत में करते हैं उनको कैसे डील करना है, इस पर सरकार के सामने हमेशा आर्टिकल 19 और आर्टिकल 21 फंसता है। इस वजह से सर्वोच्च न्यायालय से ये याचिका लगाई गई है, ये अपील की गई है कि आप इस मामले को क्लियर करें कि विदेशियों को 19 और 21 जो दोनों दिया गया है उसमें जब वो वीज़ा कंडीशन का उल्लंघन करते हैं तो वो कोई लोकल कोर्ट जा सकते हैं कि नहीं, और अगर वो जा सकते हैं तो उसका दायरा क्या होगा, उसका स्कोप क्या होगा, वो किस तरह की याचिकाएं लगा सकते हैं, उनके साथ जजमेंट कैसा होगा। ठीक है, तो ये चीजें और क्लियर होंगी जब सर्वोच्च न्यायालय से और बातें या प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ेंगी। ठीक है, बिल्कुल मिलाकर के विदेशियों के आर्टिकल 19 और 21 के बीच का जो कॉन्फ्लिक्ट है उससे रिलेटेड एक क्लैरिफिकेशन की मांग केंद्र सरकार ने सर्वोच्च न्यायालय से की है। ठीक है, आप इस लाइन को जो पढ़ रहे हैं उसका मतलब यही है, दीर्घकालिक निहितार्थ मतलब लॉन्ग लास्टिंग इम्प्लीकेशन वाला कोई क्लैरिफिकेशन दे सर्वोच्च न्यायालय, जिसे सरकार को भी क्लियर हो कि वीजा वायलेशन जो होता है उस कंडीशन पे कैसे डील किया जाए और उन लोगों का क्या अधिकार हो, सरकार क्या कर सकती है और वो लोग किस तरह से कोर्ट में जाकर के अपील कर सकते हैं। तो विदेशियों के लिए भी ये क्लियर हो और सरकार के लिए भी क्लियर हो। ठीक है, तो देखिए वही चीज दी गई है उसके बेस को जो मैंने अभी बताया। सरकार ने विदेशियों द्वारा स्थानीय न्यायालय की ओर रुख करने की अधिकार, जबकि अनुच्छेद 19 उन पर लागू नहीं होता, के दायरे से जुड़े प्रश्नों की पड़ताल करने को कहा। ठीक है, 19 उनको लागू नहीं होता तब भी भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 एक विदेशी पर लागू नहीं होता, जैसे कि आपको बताया मैंने, अनुच्छेद 21 लागू होता है। ऐसी सूरत में स्थानीय अदालतों का रुख करने उनके अधिकारों का दायरा क्या होगा, एक अलाउ कर रहा एक नहीं कर रहा, तो दायरा बताएं, स्कोप बताएं। अनुच्छेद 21 जो ये कहता है कि कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अनुसार किसी भी व्यक्ति को उसके जीवन या व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता, जो भी मैंने थोड़ी देर पहले इंग्लिश में बताया आर्टिकल 21 का ट्रांसलेशन। नागरिकों एवं गैर नागरिकों पर समान रूप से है, क्योंकि हमने अभी पढ़ा कि 21 जो है दोनों को मिलता है, इंडियंस को भी विदेशियों के लिए। 19 जो है उसमें वो छह प्रकार की स्वतंत्रता है जो केवल भारतीयों को प्राप्त है, तो इसमें कोलिजन होता है तब जब विदेशी अपने वीजा कंडीशन का उल्लंघन करते हैं, तो सर्वोच्च न्यायालय सरकार उनको उससे कैसे डील करे और वो लोगों के पास इससे रिलेटेड क्या अधिकार है, इस मामले में उन्नीस इक्कीस को देख करके एक दीर्घकालिक इम्प्लीकेशन वाला यानी कि लॉन्ग लास्टिंग इम्प्लीकेशन वाला कोई क्लैरिफिकेशन दे, कोई लॉ बनाए।
ठीक है, तो याद रखें कि ये जो न्यूज़ में है इससे आपको ये वाला जो क्वेश्चन है ना, कौन से विदेशियों को मिलता है कौन से विदेशियों को नहीं मिलता मौलिक अधिकार, ये हाईलाइट हो जाता है, 19 और 21 हाईलाइट हो जाता है। तो इसको आप थोड़ा सा प्रोफाउंड तरीके से पढ़ें। ठीक है, समझ में बात? ठीक, तो ये रही न्यूज़ और इसका बैकग्राउंड फंडामेंटल राइट। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगली न्यूज़ है आपकी दो अपॉइंटमेंट से रिलेटेड, बहुत ज़्यादा आपको ध्यान में नहीं रखना, बस इतना याद रखना कि कौन नए राष्ट्र प्रमुख नियुक्त हुए और जिस देश के बारे में न्यूज़ आई उस देश की जो बेसिक जानकारियां हैं वो आपको ध्यान में रखना है, क्योंकि डायरेक्ट ना पूछ करके वो वहाँ की राजधानी, वहाँ की करेंसी, वहाँ का वहाँ का जो संसद का या वहाँ की सरकार का मॉडल है, कुछ भी पूछ सकता है आपसे एग्जाम। तो ऐसा है कि दक्षिण कोरिया, साउथ कोरिया, जो कि आपका पूर्वी एशिया यानी कि ईस्ट एशिया का एक देश है, वहाँ पे एक नए राष्ट्रपति को चुना गया जिनका नाम है युन सुक योल। ठीक, विपक्षी पीपल्स पार्टी के सदस्य हैं ये, तो पीपल्स पार्टी इनकी पार्टी का नाम है जिससे ये चुने गए। वो पाँच साल की निश्चित अवधि के लिए, तो आने वाले 10 मई 2022 से ये पदभार ग्रहण करेंगे। तो यहाँ पे साउथ कोरिया चर्चा में आया था, तो मैंने अभी अभी आपको बोला कि पूर्वी एशिया के ये एक देश है जिसके बारे में ये कुछ बेसिक जानकारियां आप हाईलाइट्स के तौर पर याद रखें। इसे शांत सुबह की भूमि भी कहा जाता है। South Korea is also known as शांत सुबह की भूमि। इसकी राजधानी सियोल है, सभी जानते हैं। इसकी जो करेंसी है वो है दक्षिण कोरियाई वॉन। ठीक है, नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया दोनों की जो करेंसी है वो वॉन है, एक नॉर्थ कोरियन वॉन, ये है साउथ कोरियन वॉन। दक्षिण कोरिया में राष्ट्रपति राष्ट्र प्रमुख होता है, मतलब यहाँ पे हेड ऑफ द स्टेट, जैसे इंडिया में प्रेसिडेंट होता है वैसे ही वहाँ पे head of the state president होता है। और वहाँ पे भी संसदीय प्रणाली है, लेकिन वहाँ पे यूनिकैमरल लेजिस्लेशन है, याद रखना, यूनिकैमरल। हम पढ़ते हैं संसद में कि कहीं पर द्विसदनीय है, कहीं पर एक सदनीय है, कहीं पर त्रिसदनीय है। तो साउथ कोरिया में जो संसद है वो यूनिकैमरल है, मतलब एक सदनीय है, जिसमें कुल मिलाकर 211 सीटें। तो 211 सीटें याद रखने की जरूरत नहीं है, इतना याद रखें कि दक्षिण कोरिया में यूनिकैमरल लेजिस्लेचर है। इनका नाम याद रखें करंट से रिलेटेड, वहां का पॉलिटिकल स्ट्रक्चर याद रखें बेस से रिलेटेड। ठीक है, दैट इज इट. चलिए बढ़ते हैं आगे। सेम गोज विथ हंगरी। तो हंगरी में ये इतिहास की इंपॉर्टेंट वहां की घटना इसलिए होगी क्योंकि वहां पे पहली बार कोई फीमेल प्रेसिडेंट बनी है और उनका नाम है कैटलिन नोवाक। ठीक, तो जो कैटलिन नोवाक है उन्होंने ऑर्बन की सत्तारूढ़ फिडेस पार्टी के सह संस्थापक जेनोस एडेर को हराया है, उनका स्थान लिया, यानी उनके बाद ये बनी है। तो इससे पहले जेनोस एडेर जो है वो वहां के राष्ट्र प्रमुख थे। वह 2020 से हंगरी की परिवार और युवा मंत्री थी, यानी ये पहले से वहां पे एक मिनिस्ट्री में पोस्टेड थी, यानी वे पहले से वहां की एक मिनिस्टर थी। कौन सी मिनिस्टर थी? परिवार और युवा मंत्री, और उसके बाद वो वहां पर राष्ट्रपति चुनी गई।
उन्होंने संसद में एक मत हासिल किए। मतलब ध्यान रखना, वहां की संसद ने इन्हें चुना है, डायरेक्टली इलेक्शन नहीं हुआ है, वहां की जो संसद है उन्होंने इनको चुना है। ठीक, आधिकारिक तौर पर हंगरी एक गणराज्य है। गणराज्य मतलब सीधी सी बात है जहां पर चुना जाता है राष्ट्र प्रमुख को, तो ये राष्ट्र प्रमुख है वहां की, उन्हें चुना गया, तो जाहिर सी बात है हंगरी एक रिपब्लिक होगा। अगर आप ऑफिशियल नेम ऑफ हंगरी देखेंगे तो उसे हंगरी रिपब्लिक ही कहा जाता है, हंगरी गणराज्य। ठीक है, तो गणराज्य है, ये राष्ट्र प्रमुख राष्ट्रपति, इन्हें चुना जा रहा है वहां की संसद द्वारा, तो इलेक्टेड पोस्ट है प्रेसिडेंट की, इसलिए वो एक गणराज्य है। ठीक है, तो हंगरी की सरकार एक संसदीय गणतंत्र है। संसदीय गणतंत्र का मतलब जो संसद के लोग हैं वो राज्य प्रमुख को चुनते हैं। रिपब्लिक इसलिए क्योंकि राज्य प्रमुख चुना गया, और संसदीय गणतंत्र इसलिए क्योंकि संसद द्वारा वो चुना जाता है। ठीक है, उसके अलावा बेसिक चीजें, हंगरी जो है वो बुडापेस्ट उसकी राजधानी है, वहां की जो करेंसी है वो हंगेरियन फॉरेंट। और भी कुछ चीजें याद रखें, हंगरी कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल जो ग्रुप्स हैं जो चर्चा में है उसका मेंबर भी है, जिसमें है एक यूरोपियन यूनियन, दूसरा है नाटो और तीसरा है आईसीटी। ठीक है, तो Hungary we all know is an important European country जिसका कैपिटल बुडापेस्ट है, वो यूरोपियन यूनियन और नाटो दोनों का मेंबर है। ठीक है, वहां पे पहली बार एक महिला राष्ट्रपति चुनी गई। तो इनका नाम आप याद रखेंगे, कैटलिन नोवाक, किसको रिप्लेस किया उन्होंने ये याद रखेंगे, उससे पहले वो किस पद पर थी ये याद रखेंगे, और हंगरी के बारे में थोड़ी बहुत बेसिक जानकारी याद रखेंगे। क्लियर है? चलिए बढ़ते हैं आगे। महिला न्यायाधीशों का अंतरराष्ट्रीय दिवस। तो ऐसा है कि यूनाइटेड नेशंस ने एक तरह से फीमेल एम्पावरमेंट के लिए, लैंगिक समानता स्थापित करने के लिए सन 2021 में ही ये अनाउंस कर दिया था कि जुडिशरी में फीमेल्स का पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए हम 10 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस मनाएंगे। तो बस उसी के लिए 10 मार्च को पहला अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस मनाया गया। तो यूनाइटेड नेशन के एक डिक्लेरेशन के हिसाब से इस साल 10 मार्च 2022 को इंटरनेशनल वुमेन जज डे मनाया गया। ये मेन न्यूज है, इसके पॉइंट्स हम पढ़ लेते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 28 अप्रैल 2021 को प्रतिवर्ष 10 मार्च, तो 10 मार्च की डेट आप याद रखेंगे, को महिला न्यायाधीशों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाने की घोषणा की थी। संयुक्त राष्ट्र महासभा यानी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने कतर द्वारा यह प्रस्ताव पेश किया गया था। मतलब जब 2021 में ये बात कही गई थी तो कतर जो है उन्होंने ये प्रस्ताव पेश किया था कि we should celebrate tenth March as international women जज डे। तो याद रखिएगा यहाँ पर कतर का नाम। देश भर की संवैधानिक अदालतों की सभी महिला न्यायाधीश और महिला न्यायिक अधिकारियों को कार्यक्रम में ऑनलाइन माध्यम से शामिल होने के लिए आमंत्रित किया गया। तो क्योंकि ये एक इंटरनेशनल फेस्ट है तो इंडिया में भी जितने भी फीमेल जजेस हैं उन सबको इसमें इनवाइट किया गया। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र का सतत विकास लक्ष्य पांच लैंगिक समानता और महिलाओं और लड़कियों का सशक्तिकरण है। उनका लक्ष्य सभी विकास लक्ष्यों में प्रगति हासिल करना और 2030 एजेंडा 2030 जो है संयुक्त राष्ट्र का को क्रियान्वयन करना है। तो 2030 तक के जेंडर इक्वालिटी का जो गोल है यूनाइटेड नेशंस का, उसको अचीव करना, न्यायपालिका में वुमेन का पार्टिसिपेशन बढ़ाना और वुमेन एम्पावरमेंट को बढ़ाना, ये जो लक्ष्य है इसको अचीव करने के लिए ये टेंथ मार्च को चूज किया गया है विमेन जज डे के रूप में। ठीक है, तो आपको इसमें से मेनली हाईलाइट टेंथ मार्च लेनी है। दूसरी, ये चीजें आपको कहीं ना कहीं जब आप वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर कभी ऐसे लिखते हैं, कभी अगर आपको ऐसे महिला सशक्तिकरण के ऊपर आ जाए या प्रशासन में महिला सशक्तिकरण के ऊपर आ जाए या महिलाओं की भूमिका न्यायपालिका में या प्रशासन में या गवर्नेंस में ऐसा आ जाए, तो वहाँ पे ये लीड आपको मिलती है एक एग्जाम्पल के तौर पर लिखने के लिए कि ऐसा भी कुछ स्टेप लिया गया है। तो जब भी आप ऐसे में बताते हैं कि किस तरह से राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वुमेन एम्पावरमेंट के लिए कोई कदम उठाए गए, तब आप वहाँ पे इसे एक एग्जाम्पल के रूप में लिख सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान में रखेंगे टेंथ मार्च, और इसका जो प्रस्ताव रखा था वो कतर ने रखा था, 2021 में प्रस्ताव पारित हुआ था और 10 मार्च, अभी यानी इसी हफ्ते 10 मार्च 2022 में ये सेलिब्रेट किया गया। क्लियर है? तो समझ पा रहे हैं कि इसमें से करंट से रिलेटेड आपको क्या चीजें उठानी है और इसे ऐसे में, पेपर सेवन में और प्रीलिम्स में कैसे यूज करना है। ठीक, फाइन, चलिए बढ़ते हैं आगे। उसके बाद क्योंकि मैंने कहा नाटो से रिलेटेड सारी न्यूज़ अभी फिलहाल के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो जो अभी हमने एक नाम पढ़ा कतर, कतर जो है वो अमेरिका का एक नॉन नाटो अलाई बना है। ये आप दोनों देख सकते हैं, कतर और अमेरिका के राष्ट्र प्रमुखों की यहाँ पे तस्वीरें हैं इस न्यूज़ के साथ। तो पहले हम न्यूज़ पढ़ लेते हैं। प्रमुख गैर नाटो सहयोगी अमेरिका सरकार द्वारा अपने कुछ करीबी सहयोगियों को दिया जाने वाला दर्जा है। देखो, Qatar does not comes in Europe nor it comes in the scope of NATO. North Atlantic Treaty Organization जो है उसमें कतर वाला क्षेत्र नहीं आता है, ठीक है। लेकिन फिर भी नाटो के नॉन अलाइड मेंबर्स के रूप में अमेरिका कुछ लोगों को ये दर्जा देता है। ठीक, किनको देता है ये?
कुछ करीबी सहयोगियों को वो ये दर्जा देता है, नॉन नाटो, ठीक है, जिसमें नाटो का विस्तार नहीं किया जा सकता, बट कुछ चीजें, कुछ शर्तें, कुछ फ्लेक्सिबिलिटी, कुछ सुविधाएँ, कुछ फैसिलिटी उनको भी दी जाएँगी, या म्यूचुअल बायलेटरल रिलेशंस में उनको ऐसे ट्रीट किया जाएगा जैसे कि नाटो के सदस्यों को ट्रीट किया जाता है। जाहिर सी बात है वो ऑब्लिगेशन, वो फैसिलिटी जो नाटो मेंबर्स को अमेरिका देता है वो तो नहीं। अब चीज़ें आपके दिमाग में कई इधर उधर की कूद रही होंगी कि यूक्रेन में तो नाटो ने कुछ नहीं किया, ये वो नाटो क्या है। देखिए, मैं ऐसे से रिलेटेड नाटो के ऊपर एक पूरा अलग से आपको आ, न्यूज़ बना करके दूँगी, नाटो क्या है, इसकी हिस्ट्री, इसका प्रेजेंट, सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे इसको। फिलहाल आप इतना बस समझें कि जो भी लीड्स नाटो से रिलेटेड आ रही हैं वो करंट के लिए और बेसिक के लिए, पेपर सेवन के लिए, सब चीज़ों के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ठीक, अब आप कहेंगे कि क्या फैसिलिटी दे रहा है, वहाँ पर तो नाटो गया ही नहीं। तो भाई ये पॉलिटी की चीज़ें अभी स्टडी से अलग रखिए। अभी पॉलिटी की चीज़ें मतलब वो पॉलिटी जो आपकी स्टडी से रिलेटेड है। मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि नाटो देश, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर दायरे में आए जितने देश हैं उनके साथ जितनी तरह के बायलेटरल रिलेशन अमेरिका के हैं या मल्टीलेटरल रिलेशन अमेरिका के हैं, उससे थोड़े कम रिलेशन नॉन नाटो देशों के साथ इसके रहते हैं, और बेहद करीबी सहयोगी जो नाटो के दायरे के अंदर नहीं आ सकते उनको ये नॉन नाटो देश का एक दर्जा देता है। ठीक है, अमेरिकी सरकार उन देशों के प्रमुख गैर नाटो सहयोगियों का दर्जा देती है जो उत्तरी अटलांटिक संधि के सदस्य नहीं है, लेकिन अमेरिका के सशस्त्र बलों के साथ रणनीतिक संबंध रखते हैं। तो अमेरिका का जो डिफेंस सिस्टम है उसके साथ अगर कोई देश के डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं, कुछ स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं, तो उनको वो नाटो का मेंबर नॉन नाटो के रूप में बनाएगी। ठीक है, मैंने क्या कहा, क्योंकि जो ये पूरा नाटो का ग्रुप है ये मल्टीलेटरल डिफेंस एसोसिएशन है, मल्टीलेटरल डिफेंस एसोसिएशन मतलब अलग अलग देशों की जो सेनाएँ हैं वो एकजुट होकर के एक साथ आती हैं कॉमन पर्पस से। तो इस वजह से वो देश जो नाटो के सदस्य नहीं है लेकिन कहीं ना कहीं अमेरिका का जो डिफेंस सिस्टम है उसके साथ उनकी स्ट्रेटेजिक रिलेशंस हैं, उनको वो नॉन नाटो देश का एक दर्जा देती है। प्रमुख गैर नाटो सहयोगियों का दर्जा में स्वचालित रूप से अमेरिका के साथ कोई पारस्परिक रक्षा समझौता शामिल नहीं है। ठीक है, जैसे मैंने कहा नाटो सदस्यों के साथ जैसा पारस्परिक रक्षा समझौता होता है वैसे इनके साथ नहीं होता है। प्रमुख गैर नाटो सहयोगी का दर्जा उन्नीस सौ सत्तासी में बनाया गया था। अमेरिका ने 1987 से दर्जा शुरू किया देना, जिसमें कुछ और मेंबर्स यानी कतर तो अभी शामिल हुआ, कुछ और मेंबर्स जो है वो ये हैं Australia, Egypt, Israel, Japan and South Korea. ये पाँच देश और याद रखें जो नाटो का हिस्सा ना होते हुए भी अमेरिका के साथ एक स्ट्रेटेजिक रिलेशन रखते हैं डिफेंस में नॉन नाटो मेंबर बनके। ठीक, ऑस्ट्रेलिया, Egypt, Israel, Japan and South Korea. These are non NATO members. अब इसमें कौन और शामिल हो गया है? कतर। और साथ ही साथ जब ये दर्जा हासिल हुआ कतर को, उसके बाद जो बाइडेन ने एक और देश का नाम नॉमिनेट किया नॉन नेटो अलाई के रूप में, और वो है कोलंबिया। तो कोलंबिया भी जो है it is not included in NATO. तो अभी कतर शामिल हुआ और जो बाइडेन ने बोला कि कोलंबिया को भी हम इंक्लूड करने का नॉमिनेशन करते हैं। फाइन, तो मैं फिर कह रही हूँ नाटो में अभी डिटेल में मत जाओ, let everything it gets completed, ठीक है। कुछ दिनों में होपफुली वॉर जो अगर ख़त्म हो जाती है तो पूरे में एक आपको वीडियो, एक सेशन ऐसा बना के दूंगी जो इस पूरे वॉर के ऊपर रहेगा। और जाहिर सी बात है क्योंकि नाटो एक तात्कालिक रूप कारण के रूप में उभर कर आया दोनों देशों के बीच युद्ध के कारण के रूप में, तो नाटो पर तो डिटेल में चर्चा होगी ही। तो as soon as the war gets completed, hopefully it gets ended soon, जैसे ही ये वॉर कंप्लीट हो जाती है, एंड हो जाती है, जो कि हम आशा करते हैं कि जल्दी हो जाए, उसके बाद हम नाटो रूस यूक्रेन वॉर के ऊपर एक पूरा डिस्कशन लेंगे, ठीक है। आप फिलहाल बस इतना जानें कि एक नॉन नाटो अलाई का भी एक सदस्यता होती है जो हाल में कतर को मिली, उसके पहले इन देशों को मिली है। उन्नीस सौ सत्तासी से अमेरिका ने इसे शुरू किया है। इनके साथ कोई ऐसे पारस्परिक रक्षा समझौता होता नहीं है, लेकिन इन देशों के साथ इनके कुछ ना कुछ रणनीतिक संबंध होते हैं डिफेंस के, इस वजह से इनको ये दर्जा देता है। कतर को मिला है और आगे नॉमिनेशन दिया गया है कोलंबिया को, ठीक है। I hope आपको समझ में आया। बढ़ते हैं आगे, ठीक। उसके बाद एक दो चीजें हैं जो हिस्ट्री से रिलेटेड हैं। कहा जाता है कि जलियांवाला बाग भारत में आधुनिक इतिहास का सबसे खूंखार मैसेकर था या जनसंहार था, लेकिन जलियांवाला बाग नरसंहार से भी ज़्यादा खूंखार, ज़्यादा जानलेवा नरसंहार गुजरात सरकार कहती है कि एक और नरसंहार था, वो है पाल ददवाव, ठीक है। और इस नरसंहार को सौ वर्ष पूरे हो गए हैं। तो क्योंकि सौ वर्ष पूरे हो गए हैं और इस नरसंहार को याद किया गया, इसमें मारे गए लोगों को श्रद्धांजलि दी गई, ठीक है, इस नरसंहार की जो क्रूरताएं थी उसको एक उसका व्याख्यान किया गया, इस वजह से ये नरसंहार चर्चा में है। तो हो सकता है हिस्ट्री में कल को आपको ये पूछ दे, तो इससे जुड़ी कुछ बातें आप पढ़ें। गुजरात सरकार ने पल ददवाव नरसंहार के सौ साल पूरे आ, होने के, देखो ये पूरे कर लिए हैं ऐसा नहीं, ठीक है, पूरे हुए हैं, उस पर इस नरसंहार को याद किया। इसे जलियांवाला बाग से भी बड़ा संहार बताया गया। इन हत्याओं को राज्य की गणतंत्र दिवस की झांकी में भी दर्शाया गया। जो अभी स्टेट की वहां पे गणतंत्र दिवस की झांकी थी ना, उसमें भी इस नरसंहार के कुछ ग्लिम्सेस दिखाए गए थे ताकि लोगों को इसके बारे में जानकारी मिले। अब पढ़ते हैं कि ये नरसंहार था क्या। ये नरसंहार सात मार्च उन्नीस सौ बाईस ठीक है, ब्रिटिश एरा की बात है। 7 मार्च 1922 को गुजरात के पाल चितरिया और दधवाव गांव में हुआ था। आप नाम से समझ रहे हैं, पाल दधवाव यानी दो जगहों के नाम है, पाल और दधवाव। और गुजरात में हुआ मतलब ये गुजरात में ये दोनों गांव स्थित हैं। तो पाल ददवाव नाम के दो गांव में सन 1922 के 7 मार्च में ये मैसेकर हुआ था। तो पहले तो डेट और ईयर और प्लेस याद रखें। पाल ददवाव 7 मार्च 1922 गुजरात। ठीक, मोतीलाल तेजावत के नेतृत्व में एक ही आंदोलन के हिस्से के रूप में ग्रामीण एकत्र हुए। तो अंग्रेजों ने लगभग 1000 लोगों को गोली मारकर उनकी हत्या कर दी। उनका उद्देश्य भू राजस्व कर का विरोध करना था। तो ऐसा है कि गुजरात के एक नेता मोतीलाल तेजावत, उन्होंने एक आंदोलन चलाया था, एक ही आंदोलन। ठीक है, तो इस एक ही आंदोलन के जो कोर्स ऑफ एक्शन है उसी वजह से वहां के कुछ लोग, वहां के जो ग्रामीण लोग हैं वो लोग इकट्ठा हुए थे। बस इस आंदोलन को दबाने के लिए, जैसे जलियांवाला बाग में बिना मतलब के एक पीसफुल रैली पर गोलियां बरसाई गई थी, वैसे ही अंग्रेजों ने इस एक ही आंदोलन के तहत जो ग्रामीण इकट्ठा हुए थे उनको उनको खामोश करने के लिए वहां पर भी ये हत्याकांड किया, जिसमें एक हजार लोग मारे गए थे, यानी करीब करीब उतने ही जितने जलियांवाला बाग में। देखो जलियांवाला बाग के आंकड़े विवादित हैं, कोई साढ़े तीन सौ बोलता है, कोई बारह सौ बोलता है, कोई हजार बोलता है, कई सारे सर्वे के आंकड़े आए भी हैं, लेकिन अब अगर आप इसको देखते हैं तो करीब करीब आप मान के चलिए कि उतना ही बड़ा नरसंहार आप मान सकते हैं। हालांकि इतिहास में अपने राजनीतिक कारणों की वजह से, क्रूरता की वजह से जलियांवाला बाग काफी फेमस है। तो गुजरात सरकार कहीं ना कहीं इस नरसंहार के जो दर्द है उसको एक्सप्लेन करना चाहती है सौ साल के जो इसकी सौ साल इसके पूरे हुए हैं उस उपलक्ष्य में कि गुजरात ने इसे भी भोगा है तो इसे भी इतिहास में याद किया जाए। समझ रहे हैं बात? तो जलियांवाला बाग जैसा ही एक नरसंहार गुजरात के पाल ददवाव में हुआ था, जिसमें हजार लोगों की हत्या अंग्रेजों ने कर दी थी। ये जो रैली हुई थी वो एक ही आंदोलन के तहत हुई थी। और ये जो लोग इकट्ठा हुए थे, जैसे कि जलियांवाला बाग में इकट्ठा होने के जो कारण थे, हमने पढ़ा इतिहास में कि सतपाल और सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी हो गई थी राउलेट एक्ट के खिलाफ, तो उस वजह से वो लोग इकट्ठा हुए थे। वैसे इनके बारे में हम ध्यान रखें कि वहां पे लैंड रेवेन्यू जो है उसके विरोध में ये आंदोलन चला था, जिसके तहत वहां पे लोग इकट्ठा हुए और अंग्रेजों ने एक हजार लोगों का वहां पे नरसंहार कर दिया। ठीक है, तो ध्यान रखें, हो सकता है कभी ये चीज हाईलाइट होकर हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव में पूछी जाए। ठीक है, तो गुजरात में सौ साल इस इस घटना को हुए उसे याद किया गया, ये ध्यान में रखना है आपको। ठीक, फाइन, डेट, प्लेस और किस उद्देश्य से हुई थी ये ध्यान रखें। फाइन, चलिए बढ़ते हैं आगे।
ठीक, और आपकी लास्ट न्यूज़ भी अगेन बुद्धिज्म से रिलेटेड है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन पूछता है कि गौतम बुद्ध की अलग-अलग मुद्राओं वाली मूर्तियां कहाँ पर है। ये कल्चर का भी पार्ट होता है, आर्ट एंड कल्चर में ये हिस्ट्री का भी पार्ट होता है। आप जानते हैं कि बोधिसत्वास जो हैं, गौतम बुद्ध की अलग-अलग मुद्राओं में बैठी हुई जितनी मूर्तियां हैं वो कहीं ना कहीं की बहुत ज़्यादा फेमस हैं। उनकी सबसे ज़्यादा जो फेमस मुद्रा है, है वो है भूमि स्पर्श मुद्रा। तो भूमि स्पर्श मुद्रा में आपको ज़्यादातर उनकी मूर्तियां मिलेगी, लेकिन शयन मुद्रा में उनकी जो मूर्तियां हैं वो कम ही देखने को मिलती हैं। तो गौतम बुद्ध से रिलेटेड ये न्यूज़ आती है कि उनकी शयन मुद्रा में सबसे बड़ी मूर्ति बनाई जा रही है। तो देखते हैं इस न्यूज़ को। शयन मुद्रा में भारत के भगवान बुद्ध की सबसे बड़ी मूर्ति, मूर्ति बिहार के बोधगया में बन रही। सभी जानते हैं कि जो बोधगया है यहाँ पर गौतम बुद्ध को निर्वाण मिला था, निर्वाण मिला था ना, महापरिनिर्वाण नहीं, यानी यहाँ पर ज्ञान प्राप्ति हुई थी उन्हें। इस प्रतिमा का निर्माण बुद्ध इंटरनेशनल वेलफेयर मिशन द्वारा किया जा रहा है। यह प्रतिमा 30 फीट ऊंची और 100 फीट लंबी होगी। इसके ये जो फीचर्स हैं ये ध्यान रखें, ये 30 फीट ऊंची और 100 फीट लंबी होगी। लंबी ज्यादा होगी क्योंकि शयन मुद्रा में आप ये जो तस्वीर देख पा रहे हैं उसी मूर्ति की कंस्ट्रक्शन के टाइम की तस्वीर है। इस प्रतिमा में भगवान बुद्ध शयन मुद्रा में है। इस विशाल प्रतिमा का निर्माण सन 2019 में होना शुरू हुआ। इस प्रतिमा का फाइबर ग्लास से बनाया जा रहा है और इसे कोलकाता के मूर्तिकारों द्वारा बनाया जा रहा है। फरवरी 2023 से भगवान बुद्ध की विशाल प्रतिमा भक्तों के लिए खोल दी जाएगी। यानी अभी इसका इनॉग्रेशन नहीं हुआ, ये बनकर कंप्लीट हुई है। फरवरी 2023 में इसका इनॉग्रेशन होगा। बोध गया वह स्थान है जहां भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, इसलिए यह मूर्ति बनाई जा रही है। तो आपने देखा था कि कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी आए थे इस बार के प्रीलिम्स में जिसमें सिर्फ एक घटना को दे दिया, जैसे कॉप 26 वाला क्वेश्चन था, एक घटना को दे दिया और उससे रिलेटेड जो दूसरे फैक्ट्स हैं उनको मल्टीपल स्टेटमेंट में दे दिया। ऐसे कई सारे क्वेश्चंस current affairs से पूछे जाने के चांसेस हैं थोड़े से यूपीएससी बोर्ड में, ठीक है, कि बस कितनी ऊंची मूर्ति कहाँ बनाई जा रही है के अलावा भी और कुछ बातें, ठीक है, कि कौन बना रहा है इसे, कब बननी शुरू हुई थी, इनॉग्रेशन कब हुआ, वगैरह वगैरह वगैरह। तो जो आप न्यूज़ पढ़ते हैं current affairs में, अब उसको थोड़ा सा डिटेल पॉइंट्स बनाने की कोशिश करें और कहीं से भी अगर अब आपके बेसिक सब्जेक्ट से लिंक होता है तो उसे ज़रूर लिंक करने की कोशिश करें आप, ठीक है। तो मुझे, मेरे ख्याल से मुझे दोहराने की ज़रूरत नहीं कि गौतम बुद्ध को निर्वाण कहाँ मिला, महापरिनिर्वाण कहाँ मिला, उनका जन्म कहाँ हुआ। तो ये जो बुद्ध से रिलेटेड जो पूरा सर्किट बन रहा है इंडिया का, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो का, जो एक मेन ध्येय है कि बुद्ध के जीवन से जुड़े जितनी जगह है उन सबको डेवलप किया जाए, उनको ब्यूटीफाई किया गया है, उनको सौंदर्यीकरण किया जाए, आध्यात्मिक पर्पस से भी, रिलीजियस पर्पस से भी, टूरिस्ट पर्पस से भी। बस उसी मिशन के तहत ये चीज़ हो रही है कि बोध गया जहाँ पर गौतम बुद्ध को निर्वाण मिला था 42 वर्ष की उम्र में, वहां पर शयन मुद्रा में इनकी एक मूर्ति बनाई जा रही है जो 100 फीट लंबी है और इस तरह से ये सबसे बड़ी मूर्ति है। क्लियर है चीजें? ठीक, सो दैट इज इट, इतनी ही बातें हैं।
इतनी ही चीज़ें थी जो मुझे current affairs में आपके साथ डिस्कस करनी थी। ठीक, करंट पर भी ध्यान दें, करंट की थोड़ी सी डिटेलिंग करने स्टार्ट कर दें, और अगर वो करंट आपके सब्जेक्ट से रिलेट होता है तो उसकी बेसिक थ्योरी जाकर आप ज़रूर पढ़ें। ठीक, तो आपने देखा आज की इस न्यूज़ में मैंने सिर्फ पॉलिटी नहीं हिस्ट्री की भी कुछ चीज़ें ली। आगे भी हम ऐसे ही कोशिश करेंगे कि पॉलिटी प्लस हिस्ट्री की कोई चीज़ अगर चर्चा में है तो उसको डील करेंगे, डिस्कस करेंगे। ठीक है, आज की वीडियो में इतना ही। आप सभी लोगों को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। A very very happy Holi to all of you. Enjoy this beautiful festival of colours with all your friends and relative with huge pomp and show. Thank you so much.